हरे कृष्णा तो प्रश्न ऐसा है कि चार आश्रम के बारे में कृपया बताइए। सो uh, कुछ ऑडियो मैसेज पहले मैंने चार वर्ण के बारे में बताया कि वैदिक संस्कृति में ये वर्ण आश्रम है। चार वर्ण जो है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, और साथ साथ में चार आश्रम हैं जिसमें ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास कहते हैं। तो ये दोनों सेक्शन है, ये चार वर्ण और चार आश्रम, ये दोनों चीज़ जो है बहुत ज़रूरी है कि भक्ति में अगर प्रगति करने का, खास करके इस दुनिया में रहने का, तो ये एक सोशल स्पिरिचुअल ऑर्डर्स है, है ना। सोशल स्पिरिचुअल ऑर्डर, सोशल में फंक्शन करने के लिए ये दोनों चीज़ ज़रूरी है। वर्ण कहते कि किस जॉब से या किस प्रकार से काम करते हैं, और आश्रम कहते कि किस प्रकार से जहाँ आप आश्रय मिलते हैं फंक्शन करने के लिए सोसाइटी में। तो वर्ण हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि भगवान भगवद गीता में बता रहे कि चतुर्वर्णम मया श्रेष्ठम गुण कर्म विभागसा। जॉब कैसे डिफाइन करते, कौन है ब्राह्मण, कौन है शूद्र, कौन है क्षत्रिय, जॉब है वर्ण जो है वो गुण और कर्म के हिसाब से, जन्म से हिसाब से नहीं है। ओके, तो उसके हिसाब से कौन से कर्म हम करते हैं तो उसके हिसाब से हम उस नाम लागू हो जाते हैं। तो ये वर्ण के बारे में हमने चर्चा किया। तो अभी आश्रम क्या है? आश्रम एक साइकोलॉजिकल का सेटिस्फैक्शन या एक साइकोलॉजिकल का पीस मिलेगा, कि शांतता मिलेगा कि इस दुनिया में जब हम रहते हैं तो ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये हम देखें ये चार आश्रम का, ये चार आश्रम खास करके हमको भक्ति में या स्पिरिचुअल लाइफ में आध्यात्मिक जीवन को आगे बढ़ाने के लिए, प्रगति करने के लिए ये बहुत आवश्यकता है। तो हम देखेंगे पहले जो है स्टेप है ब्रह्मचारी। तो शास्त्र ऐसा कहते हैं कि पहले 20 साल जो है सब बॉयज़ जो है वो गुरु का आश्रम में रहना चाहते हैं, रहना चा-, रहना पड़ेगा और, आम, उसका ट्रेनिंग मिलना चाहिए। 20 साल है, 5 साल से 25 साल तक। तो जब भी वो, आ, 25 साल होने के बाद, 25 इयर्स ओल्ड होने के बाद फिर उनका इच्छा है, गुरु भी वो उसका निरीक्षण करेंगे, एनालाइज करेंगे और कहते हैं कि ये इसका फिट है कि लाइफ लॉन्ग ब्रह्मचारी रहने के लिए। वो नैष्ठिक ब्रह्मचारी कहते हैं। वो गुरु लगते कि नहीं इसका इच्छा है बहुत है, उसको बेटर शादी होने दो, क्योंकि शादी करेंगे तो शायद उसका मन शांत हो जाता है, इच्छा जो है वो शांत हो जाता है। सो इस तरह से जो टीनेजर है या यूथ है 25 के बाद वो ऑप्शन मिलेगा कि नैष्ठिक ब्रह्मचारी रहने का या उपकुर्वाण ब्रह्मचारी, मतलब वो, अम, आ-, ब्रह्म, आ, गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करेंगे। सो 25 इयर्स ओल्ड ये टाइम है शादी करने के लिए। तो बराबर अपना, आ, सब जो भी है एस्ट्रोलॉजी देख के, वो मैचिंग करके, सो 25 इयर्स ओल्ड शादी करेंगे। अब ये गृहस्थ आश्रम कब तक है, उसको भी 25 इयर्स तक ही है, 25 साल के तक है। तो जो व्यक्ति है, मेल है, शादी किया 25 इयर्स ओल्ड में, 50 इयर्स तक गृहस्थ जीवन में रह सकते हैं। 50 साल में शास्त्र बता रहे कि हो गया भाई, लंबे समय में गृहस्थ, गृहस्थी ऐसा मत रहो, अ, फैमिली का बहुत आसक्ति, आपके जितना भी जिम्मेदारी सब कर चुके, उसमें एक्सपीरियंस भी मिलेगा, पूरा लाइफ का समझ गया कि क्या है, क्या नित्य है, क्या अनित्य है। 50 साल में आप वानप्रस्थ आश्रम को स्वीकार करो। वानप्रस्थ में क्या है, वानप्रस्थ मतलब वो सब, अ, थोड़ा रिनाउंस्ड हो गया कि बिजनेस है, फैमिली अफेयर्स में घुसते नहीं हैं और बस अपना ज़्यादा भजन करने का, फैमिली नहीं छोड़ेंगे, फैमिली के साथ साथ में ही रहेंगे, लेकिन थोड़ा दूर है, ज़्यादा टाइम भजन है। और फिर लास्ट में संन्यास लेने का, संन्यास मतलब सब कुछ छोड़ छाड़ के एक जगह पे नहीं रहते, घूमते रहते, प्रचार करने का। सो ये सिस्टम जो है वैदिक सिस्टम है, ये एक्चुअल, अ, बहुत अच्छा सिस्टम है, लेकिन कलयुग में बहुत दिक्कत है, कलयुग में कोई फॉलो ही नहीं करते हैं। तो आजकल का कलयुग का संन्यास, ब्रह्मचारी, ये सब थोड़ा, अ, मॉडिफिकेशन है। सो हम देखेंगे आजकल का ब्रह्मचारी आश्रम हम लोग, अ, 25 के बाद ही ज्वाइन करते हैं, काफ़ी टाइम है <laughs> कोई बचपन से ज्वाइन नहीं करते हैं, है ना। सो यहाँ का आजकल का जो ब्रह्मचारी, सन-, गृहस्थ, संन्यास और वानप्रस्थ, ये थोड़ा सा मॉडिफिकेशन के हिसाब से हम एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो आजकल का कलयुग में ब्रह्मचारी मतलब क्या, जिनका इच्छा है कि, अ, आ, मंदिर में रहने का और केवल सेवा करने का और कुछ नहीं, उसका बदला में उसका रिटर्न में क्या मिलेगा, बस आपका रोटी कपड़ा मकान, रहने के लिए कुछ जगह चाहिए, सेवा करेंगे मंदिर में, जैसे सीनियर्स ने बताया उ-, उसी तरह से हम करेंगे, ये ब्रह्मचारी कहते हैं। शादी नहीं करेंगे, मंदिर में रहने और बस सेवा करने का। और गृहस्थ क्या है, गृहस्थ मतलब जो शादीशुदा है, वो कुछ जॉब या कुछ भी काम करे तो थोड़ा इनकम भी मिलेगा, फैमिली रहने का। ओके, तो ये दो मेन है इस्कॉन का समाज में, ब्रह्मचर्य और गृहस्थ। हम देखेंगे जो भी हो ब्रह्मचर्य गृहस्थ दोनों भक्ति हैं, दोनों 16 माला करते हैं, दोनों 4 नियम पालन करते हैं, दोनों सुबह उठते, प्रोग्राम करते, सेवा करते, जो भी हैं। ओके, सो हम कह सकते हैं कि ब्रह्मचारी जो है वो फुल टाइम है, क्योंकि हमेशा के-, भगवान का सेवा ही करते। और गृहस्थ अगर वो मंदिर के साथ काम नहीं करते, बाहर कुछ और जॉब करते, तो उनका थोड़ा बैलेंस करना पड़ेगा, बाहर का काम और सेवा भी है, करना पड़ता है। वानप्रस्थ आजकल कलयुग में बहुत कम है कि लोग सब छोड़ चढ़ के रिस्पॉन्सिबिलिटी और भजन करने का एक जगह पे, क्योंकि मन चंचल है। तो लेकिन वानप्रस्थ खास करके गृहस्थ जो है उनको भी पता होना चाहिए कि कब एग्जिट करना, क्योंकि केवल हमेशा गृहस्थी जीवन में रहने का भी अगर फैमिली लाइफ अनुकूल नहीं है तो उनका भक्ति भी लिए, भक्ति के लिए भी अनुकूल नहीं है, क्योंकि इतना सारे डिस्टर्बेंस आएगा ही आएगा। बच्चे का ये हो प्रॉब्लम हो गया, बच्चे का बच्चे का पोते का जो है उसका भी प्रॉब्लम हो गया, तो फिर वो आते ही रहते हैं। तो भजन कब करने का, फिर भगवान के ऊपर चिंतन कब करेगा? आप फैमिली के ऊपर ही चिंतन करेंगे, एक पीढ़ियाँ से दूसरा पीढ़ियाँ। सो गृहस्थ का जीवन जो है उनको भी एक एग्जिट होना चाहिए। जैसे एंट्री का प्लान किया, एग्जिट भी प्लान करना चाहिए। सो ये वानप्रस्थ है। और लास्ट में संन्यास। अभी इस्कॉन में हम देखेंगे संन्यासी जो है वो प्रचारक हैं। प्रचारक मतलब फुल टाइम प्रचारक हैं, वो घूमते रहते हर जगह, मंदिर के मंदिर, देशों देश, और हर जगह जाते और प्रचार करने का। और संन्यास मतलब they are not dependent on facility, facility के ऊपर निर्भर नहीं है। ब्रह्मचर्य कैसे वो आश्रम में रहते हैं, फैसिलिटी मिलते हैं, जो माश जो मंदिर देते हैं वही यूज़ करते हैं। संन्यास ऐसा नहीं है, मिला तो मिला, नहीं मिला तो नहीं मिला, वो चलते रहते हैं। ये संन्यास का मूड है। सो जो भी है ये चार आश्रम है, सब चारों भक्त हैं, सब चारों भक्त होना चाहिए। प्रभुपाद कहते हैं कि मैं ब्रह्मचारी इज ब्रह्मचारी, मेरा गृहस्थ भी ब्रह्मचारी एक प्रकार है, क्योंकि वो लोग भी चार नियम पालन करते हैं। वो वानप्रस्थ तो भी ब्रह्मचारी है, संन्यास भी ब्रह्मचारी एक टाइप है, क्योंकि सभी लोग जो है सेवा ही करते रहते हैं। सो हम एज ए इंडिविजुअल जीवात्मा जो है, क्योंकि ये शरीर मिला, मन है, तो हम देखना पड़ेगा कि ये चार आश्रम में कहाँ हम लोग रह सकते, कहाँ हम लोग आश्रय ले सके। आजकल का बहुत सारे फैड है, फैशन है कि बहुत सारे युवक जो है, बॉयज़ जो है, यंग यूथ जो है, वो बोलते कि नहीं मुझे सिंगल रहना है, मुझे शादी नहीं करने का, बैचलर रहने का। तो ये ब्रह्मचारी नहीं है, क्योंकि वो पैसा कमाते हैं, बाहर रहते हैं, अपना अपार्टमेंट में बस अपना जो करते वही करने का, तो ये गलत है। अब किसका आश्रय पे है? अब गुरु का आश्रय पे रहो, नहीं तो शादी करके वाइफ का आश्रय में ले लो। सो ये बैचलर रहने का बीच में ये डेंजर है। अगर आप, आप ब्रह्मचारी बनाओ मंदिर में, नहीं तो बाहर जाके शादी करके रहो अच्छे से, लेकिन कौन सी भी जगह आप भक्त बनाओ। बीच में वाले जो है, जो बैचलर है आजकल, ये बहुत डेंजर है, ये भक्त नहीं बनेगा। ओके, सो इस तरह से हम देखेंगे भगवान ने सिस्टम बनाया कि काम के अनुसार कुछ आ, नियम है, वो वर्ण बोलते हैं, और साथ साथ में आध्यात्मिक का प्रगति, आपको फिफ्थ गियर में जाना, फास्ट जाने का तो ब्रह्मचारी स्वीकार करो, फास्ट जाएगा। आपको सेफ में जाने का थोड़ा हड़ू हड़ू धीरे धीरे, लेकिन सेफ है तो गृहस्थ का पकड़ो। लेकिन जो भी है लास्ट में डेडिकेशन तो आना ही पड़ेगा, क्योंकि जब तक डेडिकेशन नहीं आते हैं, संन्यास के मोड जैसे हैं, शायद संन्यास का वस्त्र नहीं पहनेगा, लेकिन मूड जो है, संन्यासी का मूड जो है, भावना जो है कि पूरा कृष्ण के लिए सेवा करता हूँ, भगवान के लिए सेवा करता हूँ, जो भी है।
तो जब तक ये नहीं आएगा तो सफलता नहीं आएगा। हाँ, तो ऐसा कह सकते कि ब्रह्मचर्य आश्रम जो है एक हाईवे जैसे है, फास्ट जाते हैं, और गृहस्थ आश्रम जो पुराना का रोड ना, गांव-गांव से प्रवेश करते घूमते घूमते रहते, लेकिन डेस्टिनेशन एक ही है। तो ये हमारे ऊपर है, हम कौन से मार्ग या कौन सा आश्रम में चूज़ करना। लेकिन इस तरह से हम देख सकते थे कि भगवान बहुत सुंदर सिस्टम बनाया। काम के लिए वो वर्ण कहते हैं और आध्यात्मिक प्रगति के लिए ये आश्रम कहते हैं। लेकिन मेन चीज़ है, कोई भी हो, जो भी कर रहे, कौन से भी परिस्थिति है, अच्छे से भक्त का संग ले लो और बस फोकस ये ही कि आ, मुझे भक्ति करने का, भगवान का भक्ति करने का और भगवान का प्रेम प्राप्त करने का। ये सिस्टम्स जो भगवान बनाया है कि वो हमको हेल्प करने के लिए, लेकिन सिस्टम लक्ष्य नहीं है, सिस्टम गोल नहीं है। कोई सोचे अरे मेरा जीवन सफल हो गया, मैं ब्रह्मचारी बन गया, नहीं। मेरा जीवन सफल हो गया, मैं संन्यासी बन गया, नहीं। सफलता नहीं होते जब तक हम भगवान कृष्ण प्रेम नहीं प्राप्त होते। कृष्ण प्रेम प्राप्त हो गए, वही एक ही सफलता है, वही एक ही गोल है हमारे। ये सब वर्ण और आश्रम जो है सिस्टम्स है भगवान बनाए हमको हेल्प करने के लिए। हरे कृष्णा।